इस बहाली में सिर्फ हम ही को मौका मिले और 2016 के बाद जितने भी छात्र बीएड और डीएलएड किए हैं उनसे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। स्वाभाविक है दोस्तों, जगन्नाथ महतो जी ने कहा था कि सिर्फ 2013 और 16 टेट पास विद्यार्थियों को हम पहले शिक्षक बहाली, जो फर्स्ट चरण का बहाली होगा, उस पे मौका देंगे। आपके पास तो टाइम है नहीं, तो कैसे आप दो चरण में बहाली करोगे? आपको तो एक चरण का भी बहाली करने में दिक्कत हो जाएगा। 2016 के बाद उन छात्रों का भी मांग सही है, क्योंकि उन लोगों का क्या गलती है? अगर उन्होंने ट्रेनिंग किया है बाद में 2017 से लेकर 22 तक किया है, तो उनका क्या दिक्कत है? उनको, उनका, उनका क्या दोष है कि आपने टेट परीक्षा क्यों नहीं लिया? एक वर्ग चाहता है कि इन लोगों को मौका नहीं मिले, क्योंकि उन लोगों को सिर्फ अपना फायदा दिखता है, और इन लोग भी चाहता है कि मुझे अपना फायदा चाहिए। तो और, और जाहिर सी बात है, सबको अपने अपने फायदे के लिए काम करना है। मैं भी ये वीडियो बना रहा हूँ तो मुझे भी कुछ ना कुछ फायदा हो रहा है, तभी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। मुझे कुछ ना कुछ अर्निंग हो रही है तभी मैं ये बना रहा हूँ, ठीक है। और आप लोग भी कुछ कर रहे हो, कुछ भी काम कर रहे हो, तो उससे आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट है, तभी आप काम कर रहे हो। अब सरकार को डिसीजन लेना है कि आप ऐसे बहाली करोगे, मतलब कि मौका दे के बहाली करोगे, या अपनी जो राढ़ सभ्यता की राढ़ नीति लागू से कम दस हजार, दस हजार यूपी और बिहार का आदमी है झारखंड में शिक्षक बहाली नहीं कर पाए तो मैं गारंटी देता हूं कि अगली बार दूसरी सरकार। जोहार साथियों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel Johar jharkhand study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि झारखंड में शिक्षक बहाली होगा या नहीं। दोस्तों, आप सभी को पता है कि झारखंड में सबसे ज़्यादा जो सीटें खाली है वो शिक्षक बहाली में ही खाली है। प्राथमिक शिक्षकों की बहाली में सत्तर अस्सी हजार सीटें खाली है और झारखंड का युवा काफ़ी दिनों से वेट कर रहा है, जो भी टीचर्स ट्रेनिंग या बीएड किए हैं वो वेट कर रहे हैं कि शिक्षकों की बहाली कब होगी। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि झारखंड सरकार जो है शिक्षक बहाली जो लाने वाली थी, नियोजन नीति रद्द होने के कारण अब ये शिक्षक बहाली और भी मुश्किल होती नज़र आ रही है। और इसी बीच हमारी जो झारखंड की सरकार और शिक्षा मंत्री ने कहा कि अब ये पारा टीचरों की बहाली करेंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं झारखंड में करीबन सात आठ वर्षों से टीचरों की बहाली नहीं हुई है। और दोस्तों, इससे पहले जगन्नाथ महतो जी ने कहा था कि हम पच्चीस हजार बहाली सबसे पहले करेंगे, जिसमें पहले जो जेटेट पास है उनको मौका देंगे। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो आ, उसके बाद जो जेटेट लेंगे और जेटेट में जो पास होगा उनको मौका देंगे।
और वो भी सीधी बहाली नहीं करने वाले थे, वो एग्जाम के थ्रू करने वाले थे। लेकिन 2016 में जितने भी टेट पास छात्र हैं या 13 में, उन लोगों का मांग था कि उन लोगों का सीधा बहाली की जाए और अभी भी उन उन लोगों का वही मांग है। दोस्तों, ये प्रॉब्लम हुआ कि नियोजन नीति रद्द हो गई। अब छात्रों को डर सताने लगा है कि हमारा बहाली इस सरकार में नहीं हो पाएगा। और डर इसलिए सता रहा है क्योंकि 2024 में फिर से झारखंड में चुनाव होगा और करीबन सितंबर महीना से ही सारा कुछ स्टार्ट हो जाएगा और सारे नियम कानून लग जाएंगे, तो फिर ये बहाली नहीं हो सकती है, ठीक है। तो jharkhand jharkhand का युवा अब सोच में पड़ गया है कि इस सरकार में हमने सोचा था कि शिक्षक बहाली होगा और अभी तक हुआ नहीं है। और बीच में हमारे जो आ, हमारे जो शिक्षा मंत्री है उन्होंने कह दिया कि हम पारा टीचरों की बहाली करेंगे पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे। तो दोस्तों मैं बता दूं, जब तक झारखंड में एक नियोजन नीति नहीं बन जाती है तब तक ना वो शिक्षक बहाली कर सकते हैं ना कोई भी बहाली कर सकते हैं। यानी नियोजन नीति का होना बहुत जरूरी है, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। और दोस्तों इस शिक्षक बहाली में और एक ये प्रॉब्लम है कि पहले से जो टेट पास विद्यार्थी हैं 2013 और 16 वाले, उन लोगों का मानना है कि इस बहाली में सिर्फ हम ही को मौका मिले और 2016 के बाद जितने भी छात्र बीएड और डीएलएड किए हैं उनसे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। स्वाभाविक है दोस्तों, इस दुनिया में सभी जो व्यक्ति होते हैं वो अपने फायदे के लिए काम करते हैं, ठीक है, उनको अपना प्रॉफिट दिखता है, तो उसी प्रकार वो सिर्फ अपने प्रॉफिट के बारे में देख रहे हैं। ये उनका अपना विचार है, अपनी सोच है और इसमें सरकार भी साथ दे रही है। जगन्नाथ महतो जी ने कहा था कि सिर्फ 2013 और 16 टेट पास विद्यार्थियों को हम पहले शिक्षक बहाली, जो फर्स्ट चरण का बहाली होगा, उस पे मौका देंगे। लेकिन अब मैं सरकार से पूछना चाहता हूं कि सरकार के पास अब तो दोबारा एग्जाम लेने का मौका ही नहीं है। कहने का मतलब साफ है कि आपने कहा था कि हम दोबारा बहाली करेंगे, उसमें टेट लेंगे, फिर बहाली करेंगे और सबको मौका मिल जाएगा। लेकिन आप बताइए जगन्नाथ महतो जी, अब आपके पास तो टाइम है नहीं, तो कैसे आप दो चरण में बहाली करोगे? आपको तो एक चरण का भी बहाली करने में दिक्कत हो जाएगा। इसलिए मेरा कहना है जगन्नाथ महतो जी से, हमारे शिक्षा मंत्री जी से, माननीय शिक्षा मंत्री जी से कहना है कि आप पूरा पूरी पचास हजार सीटों पे भर्ती निकालो, आपको जैसे निकालना है निकालिए, नियोजन नीति आएगा निकालिए। मैं जानता हूं कि 2016 और 13 वाले कहेंगे कि हमें सीधी बहाली दीजिए, और उनका मांग अपना है, अपनी सोच है, उनकी जो स्थिति है वो इसलिए मांग कर रहे हैं क्योंकि उन्हें जल्द से जल्द नौकरी चाहिए। और जो उसके बाद जो छात्र हैं 2016 के बाद, उन छात्रों का भी मांग सही है, क्योंकि उन लोगों का क्या गलती है? अगर उन्होंने ट्रेनिंग किया है बाद में 2017 से लेकर 22 तक किया तो उनका क्या दिक्कत है? उनको उनका उनका क्या दोष है कि आपने टेट परीक्षा क्यों नहीं लिया? टेट परीक्षा अभी भी ले सकते हो, लेकिन आपने टेट परीक्षा नहीं लिया, ये आपकी दोष है, ठीक है। तो टेट परीक्षा प्रत्येक साल कराने का नियम है, आपने कराया नहीं। अब ऊपर से सी टेट पास वाला जो झारखंड में है, उन लोगों का मांग है कि आप टेट परीक्षा नहीं ले सकते हो तो कम से कम सी टेट को मान्य करो, ठीक है। सी टेट मान्य कीजिए और हम लोगों को भी भर्ती बहाली में मौका दीजिए। लेकिन एक वर्ग चाहता है कि इन लोगों को मौका नहीं मिले, क्योंकि उन लोगों को सिर्फ अपना फायदा दिखता है और इन लोग भी चाहता है कि मुझे अपना फायदा चाहिए। तो और जाहिर सी बात है, सबको अपने अपने फायदे के लिए काम करना है। मैं भी ये वीडियो बना रहा हूँ तो मुझे भी कुछ ना कुछ फायदा हो रहा है, तभी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। मुझे कुछ ना कुछ अर्निंग हो रही है तभी मैं ये बना रहा हूँ, ठीक है। और आप लोग भी कुछ कर रहे हो, कुछ भी काम कर रहे हो तो उससे आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट है, तभी आप काम कर रहे हो, ठीक है। तो सी टेट वाला का भी मांग एक तरह से सही है, क्योंकि आपने टेट परीक्षा नहीं लिए हैं और टेट परीक्षा नहीं लिए तो भाई आपको सी टेट माइन करना पड़ेगा। और सी टेट माइन करने की जहाँ तक बात बातें होती है, बहुत सारे राज्यों पे माइन हो गई है, पंजाब में माइन हो गई, उत्तरांचल में भी माइन हो गई है, और यहाँ तक कि जहाँ मायने नहीं था वहाँ भी केस लड़के माइन किया गया है। जैसे कि आप देख सकते हो वेस्ट बंगाल में भी इस बार कोर्ट में केस लड़ के इन्होंने सी टेट माइन करवा लिया, ठीक है। तो काफ़ी लोग सोचेंगे कि सी टेट को माइन नहीं करना चाहिए, लेकिन ये बाद में देखा जाएगा, क्योंकि देखिए आप सी टेट को माइन नहीं करते हो, चलो ठीक है, बहाली निकाल दिए, जैसे कि नियोजन नीति रद्द हुआ, उस पर कोई केस किया तो रद्द हुआ, तो आप बहाली निकाल देते हो, teacher बहाली, ठीक है। सी टेट में तो ऑलरेडी केस किया हुआ है, ठीक है, और, और भी बाद में करने के लिए रेडी है कि जैसे ही आप निकालते हैं, जैसे ही आप बहाली निकालते हो उस टाइम भी केस किया जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपने देखिए आपने बहाली निकाल रहे हो और काफ़ी लोगों को मौका नहीं दे रहे हो, तो वहाँ भी तो अनुच्छेद, अनुच्छेद 16 का और कौन कौन सा बहुत सारा अनुच्छेद है उनका उल्लंघन हो रहा है, ठीक है, 16 और 19 का उल्लंघन हो रहा है, तो, तो भाई कोई तो केस करेगा ही। तो फिर जब आप बाहर ही निकाल देते हो, फिर कोई केस कर दिया है, केस का रिजल्ट आता है, उसमें कह दिया जाएगा कि अभी ये बहाली नहीं हो सकती है, बहाली में रोक लग जाएगी, स्टे लग जाएगी और फिर आपका लेट हो जाएगा बहाली में, सिंपल सा बात है। लेकिन मैं 2016 और 13 वाले छात्रों को कहूँगा कि आप लोग ठीक कर रहे हो, अपने मांग के लिए आगे बढ़ो और सबको अपनी मांगे रखने का हक है, क्योंकि आप अपना मांग रखो, कोई किसी से रोक टोक नहीं है। लेकिन आप दूसरे को कहते हो कि नहीं मौका मिलना चाहिए, ये आपको डिसाइड नहीं करना है, ये सरकार को डिसाइड करना है और कोर्ट डिसाइड करेगा, ठीक है। क्योंकि ऑलरेडी कोर्ट में केस हो चुका है, ठीक है, कोर्ट में केस हो चुका है, बस नोटिफिकेशन आएगा और फिर और भी केस हो जाएगा। तो इसमें आपस में लड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे भाइयों, जो होगा देखा जाएगा। यदि सरकार आप लोगों को ही बहाली दे दे तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारी जो मांग है इसको हम सरकार तक जरूर पहुंचाएंगे और कोर्ट भी सारे कोई चले गए हैं और कोर्ट बाद में भी जाएंगे। जीत होगा तो मौका मिलेगा और नहीं जीत होगा तो नहीं मिलेगा। अब सरकार को डिसीजन लेना है कि आप ऐसे बहाली करोगे, मतलब कि मौका दे के बहाली करोगे, या अपनी जो राढ़ सभ्यता की राढ़ नीति लागू करके कह दो कि चलो ठीक है, मैं जो नियम बनाया हूँ यही सही है, तो बाद में देखा जाएगा। सिंपल सा बात है। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगा, सिंपल सा बात, कि आप सबको मौका दीजिए। सिंपल सा बात है, सिंपल सा बात है, सबको मौका दो मेरे भाई। जो भी झारखंड से डीएलएड, बीएलएड, बीएड किया है सबको मौका दीजिए और जो झारखंड का स्थानीय है उनको मौका दीजिए। आप बोलते हो 2013 और 16 वाला टेट पास को मौका देना चाहिए और सीधी बहाली में, तो आप जाके देखिए 2013 और 16 टेट पास में अधिकतर लोग, अधिकतर क्या, करीबन सात आठ हजार लोग ऐसा होगा, करीबन 1 लाख है, उसमें 1 लाख में मान लीजिए कि 1 लाख में कम से कम दस हजार, दस हजार यूपी और बिहार का आदमी है। ये प्रूफ है भाई, रिजल्ट में आप लोगों ने वीडियोज में भी दिखाया गया, आप जाके देखिएगा, और नहीं देखे हो तो मैं भी दिखा सकता हूँ, मेरे पास इतना टाइम है कि मैं आपको दिखा सकता हूँ, तो दिखाऊंगा कभी। लेकिन अब देखो सरकार क्या करना चाहता है ये सरकार जाने, लेकिन मैं यही कहूँगा सरकार ये पारा teacher का बहाली, बेकार का बहाली मत निकालिए, ये पारा तारा का चक्कर में मत रहिए। पहले का जो पारा है उसका ऑलरेडी पारा गर्म है, ठीक है, पहले उन लोग का पारा को शांत कीजिए, उसके बाद कुछ सोचिए। ये पारा नहीं आएगा झारखंड में दोबारा, इसीलिए मैं यही कहना चाहता हूँ, ये पारा के चक्कर में मत रहिए, शिक्षक बहाली निकालिए, आपको जैसे निकालना है और जल्द से जल्द निकालिए। नियोजन नीति आप का जो है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व कीजिए और छात्रों को जॉब दीजिए। नहीं तो अगर नहीं जॉब दिए आप झारखंड में, शिक्षक बहाली नहीं कर पाए, तो मैं गारंटी देता हूं कि अगली बार दूसरी सरकार, अगली बार नहीं आएगी हेमंत की सरकार। ये मेरा वचन है, गारंटी देता हूं, क्योंकि आप बहाली नहीं करोगे तो झारखंड का युवा दोबारा आपको नहीं लाएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, इस विषय में आप क्या कहना चाहते हैं जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद फ्रेंड्स, बाय बाय।